किसानों के सम्मान में BSP मैदान में। बहुजन समाज पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। पेट्रोल डीजल के खाते वापस लो वापस लो वापस लो।
बहुजन समाज पार्टी पंजाब प्रदेश अध्यक्ष सरदार Jasveer Singh Garhi के नेतृत्व में साहिब कांशीराम जी के सत्तासीवें जन्मदिन के अवसर पर रोपड़ जिले के बलाचौर में एक विशाल मोटरसाइकिल रैली का आयोजन किया गया। इस रैली का मुख्य उद्देश्य किसानों और श्रमिकों के खिलाफ तीन काले कानूनों को रद्द करना और गरीबों के लिए सामाजिक सुरक्षा और आर्थिक सुविधाएं प्रदान करना था। इस मौके पर प्रदेश अध्यक्ष Jasveer Singh Garhi ने कहा कि वे 2022 में बहुजन समाज पार्टी की सरकार बनाएंगे और पंजाब के लोगों की पीड़ा को दूर करने का काम करेंगे। पंजाब के सभी लोग किसी भी जाति या धर्म के हो, वे सभी उनके हैं। वे 2022 में सरकार बनाएंगे और पिछड़े वर्गों के लिए मंडल आयोग की रिपोर्ट लागू करेंगे और पहले 100 दिनों में बेघर लोगों को जमीन का मालिकाना हक देंगे। पंजाब में कांग्रेस, अकाली दल, भारतीय जनता पार्टी सरकार ने पंजाबियों को बुरी तरह से कुचल दिया है, जिसके कारण आज पंजाबियों को स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार से हाथ धोना पड़ रहा है और ये बुनियादी जरूरतें आम पंजाबियों की पहुंच से दूर हो गई है। सरदार Jasveer Singh Garhi ने कहा कि पंजाब कांग्रेस सरकार का बजट दलित, पिछड़ों और गरीबों के साथ एक मजाक है। सरकार ने घर-घर नौकरियों सहित घोषणा पत्र के वादों को पूरा करने से मना कर दिया। कर्मचारियों के लिए महंगाई भत्ते, पक्के मकान आदि के वादे किए गए हैं। दलितों को गुमराह करने के लिए बाबा साहिब डॉक्टर अंबेडकर जी के नाम पर स्मारक और संग्रहालय के झूठे वादे कांग्रेस ने किए। बहुजन समाज पार्टी द्वारा 2 अप्रैल को रसपुरा रोपड़ में महारैली का आयोजन किया गया है। यह महारैली पंजाब की राजनीतिक स्थिति को बदल देगी। 2022 में बहुजन समाज पार्टी सत्ता की प्रमुख दावेदार होगी, ये विश्वास भी सरदार Jasveer Singh Garhi ने व्यक्त किया।